उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने कहा है कि अगले एक साल में कम से कम 30 प्रतिशत किसानों के कृषि पंपों को विकेंद्रित सौर ऊर्जा से संचालित किया जाएगा। इससे प्रदेश के किसानों को दिन के समय में खेती के लिए बिजली उपलब्ध हो सकेगी। इस योजना के प्रारूप को मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के पास मंजूरी के लिए भेजा जाएगा। उप मुख्यमंत्री ने बुधवार को मुख्यमंत्री सौर कृषि वाहिनी योजना की समीक्षा बैठक की। बैठक में भाजपा विधायक और पूर्व ऊर्जा मंत्री चंद्रशेखर बावनकुले सहित विभिन्न विभागों के सचिव मौजूद थे। उप मुख्यमंत्री ने कहा कि मुख्यमंत्री शिंदे ने किसानों को खेती के लिए दिन में बिजली उपलब्ध करने की इच्छा व्यक्त की है। उप मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य में बिजली बिल का भुगतान न किए जाने से कई गांवों में सड़कों की स्ट्रीट लाइट और जलापूर्ति योजनाएं बंद हैं। ऐसे गांवों में तत्काल बिजली आपूर्ति शुरू करने के निर्देश दिए गए हैं। साथ ही बकाया बिजली बिल चरणबद्ध तरीके से जमा करने का प्रस्ताव तैयार करने के आदेश दिए गए हैं।
एक मुख्यमंत्री सौर कृषि वाहिनी योजना तैयार की है, जिसके तहत एग्रीकल्चर फीडर को सोलर पर लाने का काम हम कर रहे हैं, जिसके कारण महावितरण के पैसे भी बचेंगे और किसानों को दिन में बिजली मिलेगी। इसका एक पायलट प्रोजेक्ट हमने 2018-2019 में किया था, वो सक्सेसफुल हुआ था। अब उसको फास्ट ट्रैक करके अगले एक साल में 30 प्रतिशत हम लोग जो हमारे एग्री फीडर है उसको सोलर पर कैसे लाए, इसका प्रयास हम लोग कर रहे हैं। इसके साथ साथ जो लिफ्ट इरिगेशन हमारी स्कीम्स होती है उसको सोलर पर कैसे लाया जाए, इसका प्रयास हम लोग कर रहे हैं। देखिए, अब मुख्यमंत्री जी ने तुरंत ये घोषणा की कि जहां पर इस प्रकार से बारिश ज्यादा हुई है वहां पर सर्वे तुरंत किया जाए, सर्वे का रिपोर्ट तुरंत दिया जाए, उनको जो भी आकस्मिक मदद देनी पड़ती है वो दी जाए। साथ साथ अगर कहीं दुर्दैव से मृत्यु हुई है तो उन लोगों को जो मुआवजा देना पड़ता है वो मुआवजा तुरंत दिया जाए।
कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.